हेलो दोस्तों, वेलकम टू चैनल और एम के वर्क। आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। विषय हिंदी, कार्यपत्रक ट्वेल्व, कक्षा सिक्स्थ। पिछले कार्यपत्रक में हमने पढ़ा कि दोपहर में माँ के सोते ही केशव और श्यामा ने चिड़िया के घोंसले को धूप से बचाने के लिए टोकरी तथा कपड़ों से ढका और पास में ही पानी और कुछ दाने दाने रख दिए। अब आगे तो ये भी आपका पार्ट से रिलेटेड यहाँ पे दिया गया, तो आप यहाँ से पूरी समरी पढ़ सकते हैं। लाइक यहाँ पे एक पैराग्राफ ये दिया गया है, तो यहाँ पढ़ सकते हैं। आइए इससे रिलेटेड प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न है, माँ के पूछने पर भी दानों में से किसी ने किवाड़ खोलकर दोपहर में बाहर निकलने में क्या का कारण क्यों नहीं बताया? उत्तर है, माँ के पूछने पर भी दोनों में से किसी ने किवाड़ खोलकर दोपहर में बाहर निकलने का कारण इसलिए नहीं बताया क्योंकि उन्हें डर था कि अगर उन्होंने बोला तो माँ को पता चलने पर उनकी पिटाई हो जाती। प्रश्न नंबर दो है, श्यामा को आंखों में आंसू क्यों भर आए? उत्तर है, श्यामा की आंखों में आंसू इसलिए भर आए क्योंकि केशव ने उसको अंडे नहीं दिखाए और स्टूल उठाकर कमरे में रख दिया, चौकी जहाँ की थी वहाँ रख दी। प्रश्न नंबर तीन है, माँ ने धूप से आंखों को बचाने बचाते हुए दोनों बच्चों से क्या क्या सवाल किए? उत्तर है, माँ ने धूप से आंखों को बचाते हुए दोनों बच्चों से यह सवाल किए, तुम दोनों बाहर कब निकल आए? मैंने कहा न था कि दोपहर को न निकलना, किसने किवाड़ खोला? प्रश्न नंबर चार है, माँ के अचानक आ जाने के कारण केशव क्यों डर गया? उत्तर है, माँ के अचानक आ जाने से केशव डर गया क्योंकि उसको डर था कि कहीं श्यामा माँ को सब कुछ बता न दे और उसकी पिटाई ना हो जाए। प्रश्न नंबर पाँच है, क्या आपके साथ भी कभी ऐसा हुआ है कि आप कोई काम छुपकर कर रहे हो और आप पकड़े जाते हैं? लिखिए। उत्तर है, हाँ, ऐसा बहुत बार हुआ है। एक बार मैंने चुपके से मम्मी के चप्पल पहन लिए थे तो मम्मी ने मुझे पकड़ लिया था और एक दिन मैंने मंदिर से एक रुपये उठा लिए थे तो भी मम्मी ने पकड़ लिया। तो आज की हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और इस चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.